पुर्तगाल का Direct Visa आप किस तरह अप्लाई कर सकते हैं और पुर्तगाल के जो वीज़ा रेशो है वो कितनी अच्छी है और किन कंट्री से आप किस तरह वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं, इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। मेरा नाम है Shahbaz Cheema, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Shahbaz Cheema vlogs. Welcome back to my channel. आज का टॉपिक बड़ा इंटरेस्टिंग है। काफ़ी लोग मुझे मैसेज कर रहे थे कि भाई पुर्तगाल का वीज़ा किस तरह अप्लाई करें। इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल बताऊंगा आप किस तरह वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं, आपको मिलेगा या नहीं मिलेगा। वीडियो कंटिन्यू करने से पहले से मैं चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, आप सबसे रिक्वेस्ट है चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर दें, आप लोगों की सपोर्ट की बहुत बहुत ज़रूरत है। इंस्टाग्राम, ट्विटर, फेसबुक नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, वहाँ पे मुझे फॉलो कर लें। अगर आपको पुर्तगाल में immigration या सेटलमेंट से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए या फाइल लॉक से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मुझे वहाँ मैसेज कर सकते हैं, इंस्टाग्राम के ऊपर भी और ट्विटर के ऊपर भी और फेसबुक पेज के ऊपर भी, क्योंकि तीन इंस्टाग्राम में ट्रैफिक ज़रा ज़्यादा होती है तो लिहाजा ट्विटर और फेसबुक भी आपके पास ऑप्शन है। थोड़ा वेट किया करें, आपको रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। अपनी लाइफ भी होती है, मामला तो होते हैं, तो टाइम निकालना बहुत टफ हो जाता है। सेकेंड चैनल है मेरा लाइव विद शहबाज। मैं पुर्तगाल में डेली लाइफ के व्लॉग्स बनाता हूँ डेली बेस पे, स्क्रीन पे नेम भी आ रहा है, उसको भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अच्छा ये बात करते हैं पुर्तगाल। पुर्तगाल एक ऐसी कंट्री इस टाइम यूरोप में जो सबसे ईजीएस्ट वे में रेजिडेंसी दे रही है। खैर इतनी भी ईजी नहीं है, यहाँ पे पापड़ बड़े बेलने पड़ते हैं, लेकिन डॉक्यूमेंटेशन के हिसाब से सख्ती यहाँ पे नहीं है, बहुत नरमी है, स्मूथ है। बस जी यहाँ पे लोगों ने डरा डरा के जो है ना हाइप क्रिएट कर दी हुई है कि बस जी पता नहीं क्या हो जाना, यहाँ पे मेंटली टॉर्चर कर देते हैं आपको। फैमिलीज़ काफ़ी ज़्यादा आ रही हैं, मुझे फैमिलीज़ बहुत ज़्यादा मिली हैं यूएई से, कतर से, सऊदीया से, बहुत सी फैमिलीज़ मूव करके अब यहाँ पे आ रही है। आना भी चाहिए, अपनी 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 लाइफ वहाँ पे वेस्ट नहीं करनी चाहिए, बच्चों का फ्यूचर देखिए अपना। तो फैमिली सेटलमेंट के लिए इस टाइम जो है पुर्तगाल सबसे बेस्ट है, जो ईजी वे में सबको immigration दे रहा है। दो साल का अभी जो नॉर्मल टाइम चल रहा है, दो साल के बाद आपको कार्ड मिल रहा है, फिर तीन साल का कार्ड मिलना है, पाँच साल पूरे करने के बाद आपको नेशनलिटी ऑफर कर रहे हैं, आपका ड्राइविंग लाइसेंस चेंज हो जाता है। काफ़ी ज़्यादा फैसिलिटीज़ हैं, यानी डॉक्यूमेंटेशन काफ़ी ईजी है। जैसे यूरोपियन दूसरी कंट्रीज़ के अंदर पासपोर्ट आप दस बारह साल बाद जाके अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पे आप पाँच साल के बाद अप्लाई कर देते हैं, आपका ड्राइविंग लाइसेंस चेंज हो जाता है। दूसरी कंट्रीज़ के अंदर आपको ड्राइविंग टेस्ट क्लासेस अटेंड करनी पड़ती हैं। यहाँ पे लैंग्वेज टेस्ट जो नेशनलिटी के लिए आप क्लासेस अटेंड करते हैं, टेस्ट पास करते हैं, तो वो आपका वो सर्टिफिकेट चल जाता है। वहाँ पे जब नेशनलिटी के टाइम पे नया टेस्ट पास करना पड़ता है, फिर हिस्ट्री का टेस्ट भी होता है, तो काफ़ी डिफिकल्टीज। तो इस लिहाज से पुर्तगाल बिल्कुल ईजी और नरम immigration है इसकी। तो जो लोग मुझे यूरोप से देख रहे हैं या गल्फ़ कंट्री से देख रहे हैं, उनसे यही कहूँगा कि भाई टाइम वेस्ट ना करें, जल्द से जल्द आएँ, अपने लाइफ को सेटल करें, बच्चों का फ्यूचर बनाएं। क्योंकि जैसे ही हमारे देसी लोग जिस कंट्री की तरफ रुझान ज़्यादा हो जाता है, फिर वो कंट्री भी स्ट्रिक्ट कर देती है immigration के रूल्स को, क्योंकि जहाँ लोगों का रुझान ज़्यादा हो जाता है वहाँ पे क्राइम रेशो बढ़ जाती है, फिर वो मजबूर हो जाते हैं अपने जो सख्तियाँ करने पे। लेकिन पुर्तगाल में रेसिज्म बिल्कुल नहीं है, क्राइम बिल्कुल नहीं है, बहुत फ्रेंडली, बहुत ईजी कंट्री है डॉक्यूमेंट्स के हिसाब से। नो डाउट यहाँ पे इनकम वो उस हिसाब से नहीं जैसे बड़ी कंट्रीज़ में कंट्रियों में है, लेकिन यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स हैं। आपको क्या चाहिए? डॉक्यूमेंट्स, पासपोर्ट मिल जाए फिर आप जहाँ मर्जी जाओ, पूरी दुनिया में आप ट्रैवल कर सकते हो। अच्छा जी, अब जो मेन बात है जी, आप किस तरह वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। देखें जी, पुर्तगाल की Immigration ओपन है। जिस कंट्री की जब Immigration ओपन होती है उसकी वीज़ा रेशो बहुत कम होती है। चाहे आप पुर्तगाल सॉरी चाहे आप पाकिस्तान से वीज़ा, पाकिस्तान से तो नामुमकिन है पुर्तगाल का वीज़ा, क्योंकि पाकिस्तान में इनकी जो एम्बेसी है फुली ऑपरेशनल है ही नहीं है। वो सिर्फ ज़्यादातर जो केसेस एक्सेप्ट, मोस्टली जो ज़्यादा केसेस एक्सेप्ट करते हैं वो फैमिली रियूनियन के जो केसेस हैं उनको एक्सेप्ट करते हैं। बाकी टेन परसेंट जो कह लें कि वो इधर उधर से जो D seven D two visa या स्टूडेंट वीज़ा या कोई और कैटेगरी का, वो टेन परसेंट है। नाइन्टी परसेंट वो फैमिली रियूनियन के केसेस को एक्सेप्ट करते हैं, बाकी वो काम नहीं करते ज़्यादा पाकिस्तान में। अगर दूसरी कंट्रीज़ की बात करें, हाँ इंडिया से पॉसिबिलिटी है वो, लेकिन विज़िट वीज़ा डायरेक्ट नहीं है। आ, इंडिया से भी वर्क परमिट अगर आपको इशू होता है, इंडियंस का वर्क परमिट लग जाता है यहाँ से पुर्तगाल से, क्योंकि इनका गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट इनका कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ हुआ है, हमारा पाकिस्तान के साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं है इनका। तो इंडियंस के के लिए पॉसिबिलिटी है कि वर्क परमिट के लिए कोई अच्छी कंपनी जो जिसको जो ऑथराइज्ड वर्क परमिट है उनके पास, तो वो आपको भेज के आपको बुला सकते हैं यहाँ पे। यूएई से बात की जाए, गल्फ़ कंट्री से बात की जाए, तो वहाँ से वीज़ा रेशो आपको टेन टू ट्वेंटी परसेंट, या अगर आप बहुत हाईली प्रोफाइल है, आपकी सैलरी बहुत अच्छी है, आपने आपकी ट्रैवल हिस्ट्री भी है, तो फिर आप Direct Visa अप्लाई कर सकते हैं पुर्तगाल का, आपको मिल जाएगा। लेकिन मेरी रिकमेंडेशन यही है कि आप किसी दूसरी शेंजन कंट्री का वीज़ा लें, ठीक है। मोस्टली 99% लोग ऐसे ही आते हैं कि दूसरी शेंजन कंट्रीज़ का वीज़ा लेते हैं, जैसे स्पेन का वीज़ा लिया, स्पेन आ गए, वहाँ से ट्रैवल करके इधर आ गए, नीदरलैंड आ गए, नीदरलैंड से ट्रैवल करके इधर आ गए, स्वीडन आ गए, स्वीडन से ट्रैवल करके इधर आ गए। 99% लोग ऐसे ही आते हैं डायरेक्ट, बिल्कुल बहुत कम लोग आते हैं, आप कह लें वन परसेंट टू परसेंट लोग हैं जो आते हैं डायरेक्ट, बाकी ज़्यादा दूसरी कंट्री से। तो भाई बेस्ट वे यही है, क्यों रिस्क लेना है, जिस कंट्री की Immigration हो, ओपन हो, वो वीज़ा रेशो उसकी बहुत कम होती है, वो वीज़ा रिजेक्ट ही करते हैं, उन्हें पता बंदे ने जाकर सेटल हो जाना। तो लिहाजा यही आपको रिकमेंड करूँगा, मेरी पर्सनल रिकमेंडेशन यही है किसी और कंट्री का वीज़ा अप्लाई करें। काफ़ी ज़्यादा लोग मैसेज कर रहे थे भाई पुर्तगाल का वीज़ा कैसे अप्लाई करें, पुर्तगाल का वीज़ा कैसे अप्लाई करें, तो हर एक को रिप्लाई करने से बेहतर मैंने यही समझा कि आपको एक वीडियो बना कर डिलीवर कर दूँ कि पुर्तगाल का वीज़ा आप किस तरह ले सकते हैं और क्या कितने चांसेस हैं। भाई रिस्क ना लें पुर्तगाल का Direct Visa अप्लाई करने का, ठीक है। किसी और कंट्री से आप एंट्री, शेंजन 26 कंट्रीज में से किसी भी कंट्री का वीज़ा हो, आप डोमेस्टिक फ्लाइट लेके पुर्तगाल आ सकते हैं, कोई इशू नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप लीगलाइज 26 कंट्रीज़ के अंदर ट्रैवल कर सकते हैं अगर पास शेंजन वैलिड वीज़ा है। अगर पास स्टडी वीज़ा भी है आपके पास किसी शेंजन कंट्री का, तो फिर भी आप ट्रैवल 26 कंट्रीज़ के अंदर आप ट्रैवल कर सकते हैं लीगली। तो घबराने वाली बात नहीं है, किसी ऐसी कंट्री चूज़ करें, चेक करें किस कंट्री का वीज़ा रेशो इस टाइम अच्छी जा रही होती है। Mostly Netherland, Spain, Finland, Lithuania, Slovakia और फ्रांस फ्रांस का पाकिस्तानियों के लिए थोड़ा टफ़ होता है, इंडियंस का लग जाता है ज़्यादा, और पाकिस्तानियों को जो है ना फ्रांस में आपको पता है वो दंगे फसाद जो पहले चले थे, इस लिहाज से फ्रांस की एम्बेसी बड़ी है तो आ, वो उसको चूज़ ना ही करें। अगर आप हाईली प्रोफाइल्ड हैं, यानी कि आप पढ़े लिखे हैं, आपके पास डिग्रीज़ हैं, आप आपकी बैकग्राउंड स्ट्रॉन्ग है, तो फिर आप बड़ी एम्बेसी को हाथ डालें। जर्मन एम्बेसी होगी, फ्रांस की एम्बेसी होगी, स्वीडन की एम्बेसी, स्विट्ज़रलैंड की एम्बेसी होगी, ये बहुत स्ट्रॉन्ग एम्बेसी है, तो ये बड़ी एम्बेसीज हैं। तो वो लोग हजरात उस इन एम्बेसीज को हाथ डालें जो स्ट्रॉन्ग है, जिनकी ट्रैवल हिस्ट्री बहुत स्ट्रॉन्ग है, जो सेटिस्फाइड कर सकते हैं एम्बेसडर को अपनी प्रोफाइल शो करके कि आप वापस आएंगे, ठीक है। बेसिकली हमने सेटिस्फाइड करना होता है एम्बेसडर को कि हम सर विजिट के लिए जा रहे हैं फिर वापस आएंगे। तो ये थी जी अपडेट कि पुर्तगाल का जो वीज़ा है डायरेक्ट वो अप्लाई ना करें, किसी और कंट्री के थ्रू एंट्री करें। उम्मीद करता हूँ आपको चीज़ें समझ आई होंगी। बाकी पुर्तगाल में जो लोग आ रहे हैं, पुर्तगाल में आकर डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है वो ज़रा बच के रहें। यहाँ पे जो है स्कैमर्स बहुत ज़्यादा है, फ्रॉड बहुत ज़्यादा होता है, पैसे लेके भी काम नहीं करते। चलो पैसे लेके भी काम करें ना तो समझ आती है, यहाँ पे पैसे लेके भी काम नहीं करते, लोगों को जलील करते हैं। बड़ा काफ़ी लोगों के साथ स्कैम्स हो चुके हैं ऐसे। जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है आजकल प्रॉपर्टी के अंदर आ रही है कि आपको घर नहीं मिलते, तो आपने एडवांस किसी को नहीं करना भाई, यहाँ पे पहले घर लेना है, घर में जाना है, कॉन्ट्रैक्ट साइन करना, तो फिर आपने पेमेंट शेमेंट करिएगा, ज़रा बचिएगा, बहुत से स्कैम्स होते हैं मोस्टली डॉक्यूमेंटेशन के अंदर। काफ़ी लोग कहते हैं जी फ्री में डॉक्यूमेंट्स बनते हैं, फ्री में कोई नहीं यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स। फाइनेंस नंबर किसी को कहते हैं ना ये फाइनेंस वाकई फ्री में बनता है, कोई रिप्रेजेंटेटिव, लेकिन आपकी गारंटी कौन देगा, कौन आपका रिप्रेजेंटेटिव बनेगा? यहाँ पे कोई नहीं बनता यार। आपको अपनी हिम्मत खुद ही काम करना पड़ता है, आपको पे करना ही पड़ता है इन काम। अगर इतना ईजी हो ये जो लोग एक दूसरे की हेल्प करना शुरू कर दे तो ये जो एजेंट और कंसल्टेंट है ये तो भूखे मर जाए ना, ये वकील भूखे मर जाए। तो लिहाजा कोई भी आपकी गारंटी नहीं देता, कोई भी आपका रिप्रेजेंटेटिव नहीं बनता पैसों के बिना, आपको पैसे पे करने ही पड़ते हैं। तो कई लोग आते हैं जो ऐसा अपना कई कई दिन टाइम वेस्ट कर देते हैं इसी चक्कर में जी वो फ्री में बनेगा। भाई यहाँ पे एक एक दिन इंपॉर्टेंट है, एक दिन आपने मिस किया समझे चार महीने केस आपका आगे चला गया। अभी इतना रश लगा हुआ है immigration के अंदर, एक दिन मिस किया, एक हफ्ता मिस किया तो समझो पाँच छः महीने आपके आगे केस चला जाना। इस तरह के इस तरह काउंटिंग करें अपने केसेस को, क्योंकि अभी एक दिन की जो ईमेल है उसको कम से कम हफ्ते दस दिन के अंदर ये क्लियर कर रहे हैं। तो अगर एक दिन की जो ईमेल है, एक दिन का जो एक दिन के जो केस है उसको हफ्ते दस दिन के अंदर क्लियर कर रहे हैं, अभी दो हज़ार बीस ही नहीं क्लियर किया उन्होंने, अभी दो हज़ार बीस चल रहा है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लें, अपनी कैलकुलेशन लेके चलें, टाइम बिल्कुल ना वेस्ट करें, एक दिन भी वेस्ट ना करें, डॉक्यूमेंटेशन करवाएं, फाइल लॉ करवाएं ताकि अपने लाइन में लग जाएं। बाकी जी अल्लाह ताला आपकी मदद करे, फ्रॉडियों नौसरबाज़ों से बचाए। मोस्टली फैमिलीज़ के साथ बड़ा को होता है यार, फैमिली बच्चे साथ होते हैं तो लोग पता नहीं, लोगों मरना भूल गया कि हम किसी के साथ बुरा कर रहे हैं तो हमारे साथ भी बुरा होगा। तो अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, नमाज़ पढ़ें, अपने लिए भी दुआ करें, भाई के लिए भी दुआ करें, अल्लाह ताला हमारी मुश्किलात को आसान करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ जी। अल्लाह हाफिज़।